पहले देखिए ये वीडियो। दो राज्यों के बीच का झगड़ा इतना बढ़े कि एक सूबे के सीएम ट्विटर पर वीडियो डालकर प्रधानमंत्री कार्यालय और गृह मंत्री के दफ्तर को टैग कर दें तो समझ जाना चाहिए कि मामला बहुत गंभीर है। ये वीडियो पोस्ट किया है मिजोरम के मुख्यमंत्री zoramthanga ने। वीडियो में गृह मंत्री को टैग करते हुए उन्होंने लिखा, अमित शाह जी कृपया इस मसले पर ध्यान दें, ये सब जल्द बंद होना चाहिए। साथ में हैशटैग के साथ लिखा, मिजोरम Assam border tension. इसके बाद कुछ और हैंडल टैग किए गए हैं, असम के मुख्यमंत्री Himanta Biswa Sarma, Cachar पुलिस और कछार के डिप्टी कमिश्नर। वहां जो कलेक्टर होते हैं उनको डिप्टी कमिश्नर कहते हैं। पूर्वोत्तर के नक्शे को अगर आप गूगल मैप्स पर देखेंगे तो उसी से आपको अंदाजा लग जाएगा कि वहां राज्य कैसे बने हैं। जो मैदानी इलाका है वो असम में पड़ता है कमोबेश, और जहां जहां से पहाड़ शुरू होते हैं वहां वहां से आपको अलग-अलग राज्यों की हद शुरू होते दिखती है, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोरम वगैरह वगैरह। लेकिन जो लकीर नक्शे पर आपको खूब साफ नजर आती है उसे लेकर जमीन पर उतनी क्लैरिटी नहीं है और इसीलिए झगड़ा होता ही रहता है। ऐसा ही एक झगड़ा है असम और मिजोरम के बीच में। असम के कछार और हाइलाकांडी जिलों से मिजोरम की सीमा लगती है और यहाँ जमीन को लेकर दोनों सूबों के बीच आए दिन तनातनी होती है। चूंकि पहाड़ी इलाका है, मैदान खत्म ही हो रहे हैं, कृषि के लिए यानी खेती के लिए जमीन बहुत कम है और बड़ी मेहनत के बाद ही ढलानों को खेती के लायक तैयार किया जा पाता है। इसीलिए जमीन के छोटे से छोटे टुकड़े की अहमियत बहुत बड़ी होती है। जब The Lallantop की असम चुनाव यात्रा बराक घाटी में थी तब हमने भी इस मुद्दे पर एक रिपोर्ट की थी और तब हमने दिखाया था कि कैसे कोलासिब जिले में बैरबी सीमा के पास मिजो पक्ष ने असम के लोगों के घरों में आग लगा दी थी और पूरे इलाके में भय का माहौल था। तब वहां इंडियन रिजर्व बटालियन और सीआरपीएफ की टुकड़ियां भी तैनात करनी पड़ी थी, लेकिन बावजूद इसके समय-समय पर छिटपुट घटनाएं उसके बाद से भी होती रहीं। इसी साल की बात है, इसी साल की वो रिपोर्ट भी है। zoramthanga ऐसे ही झगड़े की तरफ ध्यान दिलाने की कोशिश कर रहे हैं। बीते दिनों सीमा पर तनाव हुआ तो असम और मिजोरम दोनों तरफ से भारी पुलिस बल तैनात कर दिया गया। मीडिया में असम के Cachar जिले के पुलिस अधीक्षक का बयान है, वरिष्ठ अधिकारी सीमा के पास कैंप कर रहे हैं, स्थिति अब काबू में है। मिजोरम पुलिस की उपस्थिति के चलते कुछ लोग अपने घरों से भागे हैं, लेकिन उन्हें किसी ने जबरन नहीं भगाया है। अब इस बयान में आप उस तनाव को भी पढ़ सकते हैं जो दोनों सूबों की सरकारों और पुलिस फोर्सेस के बीच में है, और उस भय को भी पढ़ सकते हैं जिसके चलते लोग अपनी जीवन भर की पूंजी छोड़ने को मजबूर होते हैं। इंडिया टुडे पर छपी हेमंत कुमार नाथ की रिपोर्ट बताती है कि हालिया विवाद तब गंभीर हुआ जब असम की पुलिस ने अपना माने जाने वाला इलाका, जिस इलाके पर उनकी दावेदारी है, उसे खाली कराने के लिए कुछ लोगों को वहां से खदेड़ा। Assam Police ने कहा कि ये लोग अतिक्रमणकारी थे, चूंकि खदेड़े गए लोग मिजोरम से थे, इस कार्रवाई से खटास और बढ़ गई। सीमा के दौरे पर गई असम सरकार की टीम पर 10 जुलाई के रोज एक आईईडी बम भी फेंका गया। 11 जुलाई की सुबह मिजोरम के इलाके से एक के बाद एक दो धमाकों की आवाज भी आई।
विवाद बढ़ता देख नई दिल्ली ने दखल दिया और दोनों सूबों के मुख्य सचिवों और पुलिस महानिदेशकों को दिल्ली बुलाकर एक बैठक करवाई गई। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह 24 जुलाई को दो दिनों के पूर्वोत्तर दौरे के लिए पहुंचे थे, वो कंक्लूड हो गया है। अब 25 जुलाई के रोज शिलोंग में एक बैठक हुई जिसमें गृह मंत्री के साथ पूर्वोत्तर के सभी राज्यों के मुख्यमंत्री शामिल हुए, क्योंकि वो एक कन्वेंशन था सारे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट के चीफ मिनिस्टर्स का। इस बैठक में सीमा विवाद का मुद्दा उछला और zoramthanga ने कह दिया कि नागालैंड, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश और Mizoram जैसे राज्यों को बनाते वक्त अंग्रेजों के जमाने से चल रहे भूमि विवादों को सुलझाया नहीं गया। उन्होंने Assam का नाम लेकर कहा कि जो इलाका Assam अपनी सीमा में बता रहा है उससे तकरीबन 100 सालों से मिजो लोग जुड़े हुए हैं। वो यहाँ से वनोपज इकट्ठा करते हैं, स्थायी और अस्थायी रूप से खेती करते हैं। अस्थायी खेती का मतलब आप झुम कल्टीवेशन से निकाल सकते हैं, जिसमें एक प्लॉट पर खेती करने के बाद वहां से शिफ्ट किया जाता है, दूसरी तरफ जंगल क्लियर किया जाता है और फिर बाद एक दूसरे प्लॉट पर खेती होती है। Assam ने इन इलाकों पर अपना दावा, वापस हम मंत्री जी के बयान पर लौट रहे हैं zoramthanga के, वो कहते हैं Assam ने इन इलाकों पर अपना दावा करना हाल ही में शुरू किया है, जब से बराक वैली में बड़े पैमाने पर बाहर से प्रवासी आने लगे। zoramthanga पूर्वी पाकिस्तान और बाद में बांग्लादेश से आए प्रवासियों की तरफ इशारा कर रहे थे। माने यह मुद्दा सिर्फ भूमि विवाद भर का नहीं है, भूमि पर रहने या कब्जा करने वाले की सांस्कृतिक पहचान क्या है उसका भी है। आज zoramthanga ने एक और वीडियो ट्वीट किया, इसमें कार में एक दंपत्ति बैठे नजर आ रहे हैं, इनकी गाड़ी तोड़ दी गई है। zoramthanga ने फिर Assam Police को टैग करके सवाल किया कि Cachar के रास्ते Mizoram लौट रहे एक निर्दोष दंपति के साथ बदतमीजी और तोड़फोड़ हुई, आप इसे सही कैसे ठहरा सकते हैं? इन सारे ट्वीट्स का जवाब खुद Assam के मुख्यमंत्री Himanta Biswa Sarma ने दिया। उन्होंने जो पहला ट्वीट zoramthanga ने किया था उसके जवाब में उन्होंने ये लिखा कि आप ये बताइए कि इस वीडियो में जो लोग दिख रहे हैं, जो सिविलियंस दिख रहे हैं, उसमें मिजो लोग हैं, उन्होंने क्यों अपने हाथ में लाठियां ली हुई हैं? बाद में जो दंपत्ति वाला वीडियो ट्वीट हुआ उसके बाद Himanta Biswa Sarma वापस एक ट्वीट करते हैं, उसमें वो कहते हैं कि कोलासिब एसपी, ये Mizoram में पड़ने वाला एक जिला है, वो कह रहे हैं कि जब तक Assam Police अपनी पोस्ट खाली नहीं कर देती तब तक उस तरफ के लोग न हिंसा रोकेंगे न किसी की सुनेंगे। ऐसे में सरकार अपना काम कैसे कर सकती है? इसी के साथ बिस्वा सरमा ने गृह मंत्री और प्रधानमंत्री कार्यालय से दखल देने की मांग भी कर दी। हिमंता का जवाब देने के लिए फिर zoramthanga ने एक और ट्वीट किया। उन्होंने कहा कि गृह मंत्री अमित शाह की बैठक में सौहार्दपूर्ण बैठक के बावजूद Assam Police की दो कंपनियों ने स्थानीय लोगों के साथ मिलकर Mizoram के अंदर पड़ने वाले वेरेंगते ऑटो रिक्शा स्टैंड पर हमला किया। इस दौरान उन्होंने Mizoram पुलिस और सीआरपीएफ तक को पीछे हटने पर मजबूर किया। तो सूबों का झगड़ा अब मुख्यमंत्री सीधे ट्विटर पर लड़ रहे हैं। जब इस बुलेटिन की तैयारी हो रही थी, आखिर आखिर में हमें Himanta Biswa Sarma जो कि Assam CM हैं, उनका भी एक ट्वीट दिखा। उन्होंने ये कहा कि उन्होंने फोन पर Mizoram के मुख्यमंत्री zoramthanga से बात कर ली है और वो इस विवाद को निपटाने के लिए, इस पर बात करने के लिए सूबे की राजधानी आइजवाल की यात्रा पर जाने को भी तैयार हैं। देखना होगा कि इस नाजुक मसले पर केंद्र कैसे और कितना दखल देता है।